तू मेरे, तू मेरे साथ है, तू मेरे, तू मेरे साथ है, तू मेरे।
Guruji के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम और Guruji की प्यारी संगत को प्यार भरा नमस्कार। <clears throat> कहाँ से लाऊं वो शब्द जो तेरा गुणगान कर सके, कहाँ से लाऊं वो वाणी जो तेरी महिमा का बखान कर सके। सचमुच Guruji आप ही मुझे शक्ति दीजिए, आप ही मुझे भक्ति दीजिए, ताकि मैं जो कहना चाह रही हूँ और मेरे मन में जो भाव आ रहे हैं उन्हें आप तक पहुंचा सकूं। कहते हैं कि भगवान और कुछ नहीं देखते, बस आपका भाव पहचान लेते हैं। आपका मन उनके प्रति कितना डूबा है, उनकी गहराई, उसकी गहराई वो जान लेते हैं। उनके प्रति आपका जो प्यार है, वो आपकी आंखों से जो आंसू छलकते हैं, उसका मूल्य वो जानते हैं। इसलिए Guruji से प्रार्थना है कि वो जो चाहे, जैसा चाहे, मैं वही कहूं। कोई शिष्य गुरु चरणों में जब शीश झुकाता है, परमात्मा खुद आकर उसे गले से लगाता है। कोई भाव भरे शब्दों से जब गुरु को रिझाता है, परमात्मा खुद आकर आशीष लुटाता है। सचमुच गुरुदेव जब से हमारे जीवन में आए हैं, हम सब की तो जिंदगी ही बदल गई है। हम सब कुछ खोज रहे थे, लेकिन क्या यह हमें खुद को ही पता नहीं था। जिसे जो ठीक लग रहा था वो कर रहा था, लेकिन गुरुदेव ने हमें कैसे अपने पास बुलाया, कैसे हम सब Guruji के चरणों तक पहुंचे, सबका अपना अपना एक्सपीरियंस है। <clears throat> Guruji की कृपा दृष्टि हम पर पड़ी, हमारे कल्याण का ख्याल उनके मन में आया और हम किसी न किसी बहाने से उनके पास पहुंच गए और यूं लगा कि जिंदगी जीने का मकसद मिल गया है। गुरबानी में कहा है, अमृत नाम तेरा सोई गावे, जो साहिब तेरे मन भावे। ईश्वर का अमृत नाम भी हम तभी ले सकते हैं जब हम पर उसकी कृपा हो, उसकी दया, उसकी करुणा हो। वरना तो हम सब अपनी जिंदगी में उलझे रहते हैं, अपने कामों में व्यस्त रहते हैं। जब समय मिलता है तो ईश्वर को याद कर लेते हैं। लेकिन Guruji कहते थे कि जैसे सांस लेते हो, जैसे सांस आती जाती है, वैसे ही मुझे याद किया करो। एक सांस भी खाली ना जाए, एक पल के लिए भी हम Guruji को ना भूलें।
Guruji के लिए वो संगत, Guruji के लिए वो संगत बहुत विशेष है जो हर पल, हर क्षण, हर लम्हा उन्हें याद करती है, Guruji का नाम लेती है, Guruji का शुक्राना करती नहीं करती है। एक पल के लिए सोचिए, अगर Guruji हमारी जिंदगी में ना होते तो हमारी जिंदगी कैसी होती, हम सोच भी नहीं सकते। ऐसा आप गुरु आपको कह कहाँ मिलेंगे जो कहते हैं तुसी मैनू याद करो तो मैं थुआडे काम करांगा। सचमुच हम बहुत सौभाग्यशाली हैं जिनकी जिंदगी की डोर Guruji के हाथ में है। सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हाथों में। <clears throat> सचमुच संगत जी, हर जीवन में Guruji हमारे साथ थे, साथ हैं और साथ रहेंगे। इतना विश्वास Guruji ने हमें दे दिया है। हम सब इसी विश्वास के सहारे जिएंगे और इसी विश्वास के सहारे अपनी जिंदगी को और सुंदर बनाएंगे। मैं आपको अपना एक सत्संग सुनाती हूँ। गुरु, एक दिन मैं Guruji के चरणों में बैठी थी और Guruji की सेवा कर रही थी, तो मुझे Guruji ने कहा, तेरे घर च बहुत गणेश रखे हुए हैगे, साਰਿਆਂ ਨੂੰ इकट्ठा करके एक टोकरी च पा के मंदिर च जाके रख दे। मैं एकदम हैरान थी कि Guruji को कैसे पता चला कि मुझे गणेश जी की सुंदर सुंदर मूर्तियां इकट्ठा करने का शौक है। Guruji तो कभी मेरे घर नहीं आए। फिर मैंने सोचा, Guruji तो परमात्मा है, वो तो अंतर्यामी है, उनसे क्या छिपा है। हम अपने आप को कितना भी अकलमंद समझ ले, पर Guruji के सामने तो शून्य है। वो हमारी असलियत जानते हैं। संगत जी, <clears throat> मैं हम 11 साल बॉम्बे में रहे, हर साल गणेश जी की पूजा करना और जहां भी मुझे गणेश जी की कोई मूर्ति अच्छी लगती थी मैं उसे खरीद लेती थी और ला के अपने घर में सजा देती थी। इस तरह मेरे पास बहुत सारे गणपति थे। मैंने Guruji से कहा, Guruji मैं सारे गणेश जी बांट दूं? इस पर Guruji बोले, नहीं, तू वंडने नहीं, चुपचाप मंदिर से जाके रख के आई, जिन्हू जो अच्छा लगेगा ले लेगा और बहुत खुश होएगा, तेनू दुआवां देगा। मैंने हाथ जोड़कर कहा, Guruji, आपने जैसा कहा है मैं वैसा ही करूंगी। <clears throat> अगले दिन मैंने टोकरी में सारे गणपति डाले और घर के पास ही मंदिर था, वहां ले गई और पीपल के पेड़ के नीचे रख दिए और वापस घर आ गई। इस तरह Guruji ने हमें समझा दिया कि गणेश जी का स्थान मंदिर में है, ना कि लोगों के घरों में फर्शों पर या सजावट का तरह। Guruji की हर बात का मतलब बहुत गहरा है, बस हमें कोशिश करनी चाहिए उसे समझकर अपने जीवन में उतारें। संगत जी, जीवन में जब भी कोई परेशानी आती है हम घबरा जाते हैं, हमें समझ नहीं आता कि हम क्या करें। उस समय अपने ईश्वर पर विश्वास रखकर आप जो कर सकते हैं करें, हाथ में हाथ रखकर ना बैठे, बस Guruji को याद करिए। <clears throat> बस एक बात याद रखिए, जो हो, जो हो रहा है, जैसा हो रहा है, वो Guruji की इच्छा से ही हो रहा है। आज अगर परेशानी के बादल छाए हुए हैं और आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन कैसे ये बादल हट जाएंगे और आप सब कुछ साफ-साफ दिखाई देने लग जाएगा। Guruji हमेशा कहते थे, चंगे बंदे बनो, ता दूजियां नूं भी खुशियां वंडो। आपने ये देखा होगा कि Guruji के साथ खुशी बांटने से हम, आपने देखा होगा कि दूसरों के साथ खुशी बांटने से हमारी खुशी दुगनी हो जाती है। चंगे बंदे बनो, यूं तो ये तीन लफ्ज है <clears throat> लेकिन इसमें कितनी गहराई, कितनी बातें छुपी हुई हैं। सबसे पहले इस बात का ख्याल रखना चाहिए <clears throat> कि हमारे किस, हमारे, हमारे कारण किसी को कोई दुख ना हो, किसी को किसी तरह का दुख ना पहुंचे। अपनी हैसियत के अनुसार किसी का जितना भी भला कर सके करे। किसी के लिए कुछ और ना सही तो उसके चेहरे पर मुस्कान और हंसी तो ला ही सकते हैं। Guruji ने किस तरह हम सबको खुशियां बांटी हैं ये हम सबको पता है। <clears throat> बस जिस तरह Guruji ने हम सबके मुरझाए चेहरे पे हंसी या मुस्कान ला दी है, हमें भी चाहिए कि हम भी कोशिश करें इस संसार को सुंदर बनाएं, जिससे जो भी हो सकता है करें। याद रहे कि जैसा Guruji चाहते हैं वैसा ही करें। सिर्फ इन्हों इंसानों में ही नहीं, इस संसार में ईश्वर द्वारा बनाई हर चीज को प्यार दें और प्यार बांटें। जीवन एक अवसर है और संभावना है। मुझे तो लगता है कि अनेक संभावनाओं का नाम ही जीवन है। हम हमेशा सुनते हैं कि जीवन कुछ करने के लिए मिला है, कुछ करने के लिए मिला है, लेकिन क्या करने के लिए मिला है ये सब तब तक समझ नहीं आता जब आप, जब तक आप गुरुजी के पास नहीं बैठते। वो आप, आपको रास्ता दिखाते हैं और आप धीरे-धीरे उस रास्ते पर चलते, चलने लगते हैं। हर जीवन में गुरु नहीं मिलता। ये जीवन में घटने वाली साधारण घटना नहीं है। इससे श्रेष्ठ और कोई उपलब्धि हो ही नहीं सकती। तभी गुरु नानक ने कहा है, नानक को प्रभ भय दयाला, सदगुरु पूरा पाया। गुरु से जीवन में प्रकाश होता है। आपका कल्याण करने के लिए गुरु जी की कृपा दृष्टि चाहिए। गुरु की कृपा दृष्टि आप पर पड़े, उसके लिए जरूरी है आप में भी कोई बात होनी चाहिए। कबीर दास कहते हैं, तीरथ नहाए एक फल, संत मिले फल चार, सदगुरु मिले अनंत फल, कहे कबीर विचार। जब सदगुरु मिलता है तो अनंत फल प्राप्त होते हैं। इस सृष्टि में यदि कोई एक वस्तु जो अनंत है, जिसका कभी अंत नहीं होता, वो है प्रेम। और उसी अनंत का एक बीज आपके अंदर भी है। आप चाहें कितने भी मैले कुचैले हो जाएं, प्रभु से मिलने की क्षमता आप में है। जैसे ही गुरु की दृष्टि आप पर पड़ती है, वो अंकुर आपके भीतर फूटता है, अंकुरित होता है। एक संत के आभा मंडल में रहने से मात्र से आपके भीतर जो बीज है वो पोषित हो जाता है। गुरुजी जब जी गुरुजी जब जीवन में गुरु जब जीवन में आता है तो हम गुरुमय हो जाते हैं। आप सबके साथ एक सत्संग और शेयर करती हूँ। एक बार मैं बड़े मंदिर गई थी, वहां मुझे सत्संग सुनाते सुनाने का आदेश हुआ। मैंने अपना सत्संग सुनाया। उसके बाद लंगर करके मैं वापस लौटी। जूते हम उस वक्त मेन गेट के पास ही उतारते थे। मैं अपने जोड़े ले रही थी कि एक 20 या 22 साल की लड़की मेरे पास आई और कहने लगी, आंटी मुझे आपसे कुछ पूछना है। मैंने कहा हाँ कहो। उसने कहा, आंटी आपका कोई रिश्तेदार बॉस्ट-, बॉस्टन में रहता है क्या? मैंने कहा नहीं, क्या हुआ? उसने मुझसे कहा कि, कि कल मेरी फ्लाइट है और मुझे बॉस्टन जाना है, पर मैं पहली बार जा रही हूँ और अकेली जा रही हूँ, इसलिए बहुत घबराहट हो रही है आज, इसलिए गुरुजी के पास आई थी। लेकिन मंदिर से बाहर आते ही मुझे फोन आया कि एयरपोर्ट पे मिसेस मल्ली आपको लेने आएंगी और फोन कट गया।
सत्संग करने के लिए जब आपका नाम अनाउंस हुआ तो मुझे लगा शायद आपका कोई रिश्तेदार रहता होगा, इसलिए मैं भागी भागी आपके पास आई हूँ। मैंने उससे कहा, देखो Guruji ने तुम्हें जवाब दे दिया है कि घबरा-, घबराने की कोई बात नहीं, वो मिसेस मल्ली के रूप में Guruji खुद आएंगे, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी, घबराओ मत, विश्वास रखो। बस इस तरह की छोटी-छोटी बातों से Guruji हमें बताते हैं कि वो कहाँ नहीं है, हर जगह एक-एक कण में है, वो अंतर्यामी है, वो परमेश्वर हैं और उन्हीं का नूर चारों तरफ फैला हुआ है। सचमुच संगत जी, ये अटल सत्य है कि गुरु के बिना राह ना पावे कोई, दाता के बिना राह ना पावे कोई। आज तक जिसको भी सच्ची राह मिली है, जीवन में उसे अपने गुरुदेव से ही मिली है। सच्चे गुरु के बिना सच्ची राह मिल पाना संभव नहीं है। गुरुदेव ही बताते हैं कि जीवन की असली राह क्या है, जीवन को कैसे समझा जाए, कैसे जिया जाए, इसे किस रूप में देखा जाए और कैसे सराहा जाए। कैसे ये समझा जाए कि मानव जीवन एक उपहार है और वो भी सर्वोत्तम उपहार है। इन बातों की समझ हमें गुरु से प्राप्त होती है। अतः ये बात स्वतः स्पष्ट हो जाती है कि सदगुरु की मदद के बिना किसी को भी जीवन की सच्ची राह नहीं मिल सकती। गुरु ज्ञान के अभाव में मनुष्य की स्थिति वैसी ही होती है जैसे कस्तूरी की खोज में वन में भटकते हुए हिरण की होती है। गुरु के ज्ञान का प्रकाश जीवन में आता है, तब अंधेरा घटता है, भ्रम हटता है और वास्तविक वस्तु स्पष्ट हो जाती है। मनुष्य जब गुरु की शरण स्वीकार करता है तब उसके जीवन में यह सुंदर परिवर्तन घटित होता है। उसको फिर इधर उधर ठोकर खाने की जरूरत नहीं पड़ती, व्यर्थ भटकना नहीं पड़ता। मानव जीवन का सदुपयोग करके उसका लाभ वही व्यक्ति उठा प्राप्त कर सकता है जिसने गुरुदेव के मार्गदर्शन में अपना जीवन बिताया है। संगत जी, ये फरवरी का महीना है, तीन दिन बाद वैलेंटाइन डे है। सारी दुनिया Guruji से प्यार करती है और गुरुदेव को ही प्यार में के डूबी हुई और गुरुदेव को ही अपना वैलेंटाइन मानती है। हमारे Guruji तो प्यार का सागर हैं और उस सागर में हम सबको एक एक बूंद मिल जाए तो हम सब धन्य हो जाते हैं। मेरा ये सत्संग आप सबने पहले भी सुना है, पर Guruji की आज्ञा से एक बार फिर आपके साथ शेयर करती हूँ। उन अनमोल पलों को जो जी लेती हूँ। शाम का वक्त था और उस दिन वेडनेसडे था। Guruji के पास तो जा नहीं सकती थी, इसलिए सोचा चलो मंदिर में ही दिया जलाकर Guruji के पास जाकर बैठती हूँ।
मैंने दिया जलाया, अगरबत्ती जलाई और Guruji के सामने बैठ गई। मैंने हाथ जोड़कर जो भी दिल में था वो कह दिया और प्रार्थना की कि Guruji आज वैलेंटाइन डे है और आपके पास मैं आज आ नहीं सकती, इसलिए यहाँ बैठकर आपके को याद कर रही हूँ, क्योंकि मेरे वैलेंटाइन तो आप ही हैं। गुरुदेव, मैं आपको से बहुत प्यार करती हूँ। जब से आपको देखा है, जाना है, बस आपके सिवा कुछ नजर ही नहीं आता। गुरुदेव, आपके लिए एक गुलाब भी नहीं लाई, मुझे माफ कीजिएगा, पर आंखों से जो ये प्यार से, प्यार में भर, आपके प्यार में भर के जो आंसू बहते हैं, उन्हें आपको समर्पित करती हूँ, स्वीकार कीजिएगा। और गुरुदेव, एक छोटी सी तमन्ना है कि आप भी मुझे कुछ गिफ्ट दीजिएगा। इस तरह अपने वैलेंटाइन, अपने गुरुदेव को अपने मन की भाव कहने कह दिए। रात को जब सोई तो Guruji मेरे सपने में आए। मुझे मालूम है वो सपना नहीं, साक्षात Guruji के दर्शन। और मैंने देखा कि एम्पायर स्टेट में सारी संगत बैठी हुई है और मैं भी बैठी हूँ। Guruji ने मुझे इशारे से अपने पास बुलाया, अपने और अपने गले से गुलाबों की माला उतार कर मेरे गले में डाल दी और दर्शन समाप्त हो गए। मुझे आज भी याद है और भला भूल भी कैसे सकती हूँ। पिंक रोजेस की माला थी जो नीचे से डार्क और ऊपर हल्के पिंक कलर की थी। आप ही बताइए, इतना सुंदर गिफ्ट, इतना अनमोल गिफ्ट पाकर कोई क्यों ना फूला समाए। यहाँ कह, कहना तो बहुत कुछ चाहती हूँ पर शब्द नहीं मिल रहे। इतना ही कहती हूँ, हमें और जीने की चाहत ना होती अगर तुम ना होते, अगर तुम ना होते। Guruji हमेशा हम सब पर अपनी कृपा बनाए रखें, सबकी पुकार सुने, सबकी फरियाद सुने। संगत जी, कोई भूल हुई हो तो हाथ जोड़कर माफी चाहती हूँ। सुरेश वासन अंकल और मन मल्टीलिंगुअल प्लेटफॉर्म का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि जिन्होंने हमें इतने सुंदर प्लेटफॉर्म दिया जहाँ आ, हम आकर अपना सत्संग अपने आप को सुन, सुनाते हैं और खुशकिस्मत समझते हैं। Guruji को याद करके, उनकी बातें करके धन्य हो जाते हैं। इससे पहले कि मैं अपनी वाणी को विराम दूं, ये चंद लाइनें Guruji के चरणों में अर्पित करती हूँ।
दिलकश तेरा नक्शा है, सूरत तेरी प्यारी है, जिसने तुझे देखा है वो जान से वारी है। क्या पेश करे तुमको, क्या चीज हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है और जान भी तुम्हारी है। हम लाख बुरे ही सही, कहलाते तो तेरे हैं, एक नजरे करम कर दो, क्या शान तुम्हारी है। साए में तुम्हारे हैं, किस्मत ये हमारी है, हमें तुम पे छु-, हमें तुम में छुपा लेना, आरज़ू ये हमारी है। ये दिल एक मंदिर है, मन एक पुजारी है, इस दिल में जो रखी है वो मूरत तुम्हारी है। दिलकश तेरा नक्शा है, सूरत तेरी प्यारी है, जिसने तुझे देखा है वो जान से वारी है। तो मैं अपने सत्संग को, अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। जय गुरु जी।
जय गुरुजी माली आंटी।
जय गुरु जी अंकल।
आंटी गुरु संगत अभी आपको जाने का, जाने के लिए नहीं कह रही है। अभी आ, आ, कुछ आपसे रिक्वेस्ट है कि गुरुजी महाराज आपको तू तो मेरी मीरा आ गई हैं बोला करते थे,
जी हाँ।
तो आंटी को सुनाइए ना।
हाँ, हाँ। अंकल कितनी बार तो सुनाया है, लेकिन हाँ इतना प्यारा है ये, ये मुझे बहुत, मेरे दिल के इतने करीब है ये सत्संग कि मैं आपको बता नहीं सकती कि गुरुजी ने एक दिन सब जब चरणों पे बैठी सेवा कर रही थी, गुरुजी ने प्यार से मुझे कहा था, तू मेरी मीरा। मैंने तो अपने कानों पे विश्वास ही नहीं किया कि मैंने क्या सुन लिया, लेकिन गुरुजी कहते हाँ हाँ तू मेरी मीरा। मैंने कहा, हाथ जोड़कर कहा, मुझे याद है गुरुदेव, मीरा, मीरा तो बहुत महान थी गुरुजी, कृष्ण की दीवानी थी, उसके जैसे बन पाना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन आपने कहा है कि तू मेरी मीरा, तो मैं जरूर ब-, मीरा बनने की कोशिश करूंगी। तो इस तरह गुरुजी का वो कहा हुआ वो शब्द आज भी मेरे कानों में गूंजता है। और मैं सच में कहती हूँ कि मैं अपने आप को कोशिश कर रही हूँ, पहला कदम ही समझिए चली हूँ कि मैं अपने आप को मीरा की तरह बना सकूं। ये मेरी तहे दिल से गुरुजी की यही तमन्ना है कि मैं अपने आप को मीरा बना सकूं।
बहुत सुंदर व्याख्या आपने दी है आंटी। आप, आपको जो इतनी अच्छी आप कविताएं बोलती हैं, इतनी मधुर कविताएं बोलती हैं, तो आप तो मीरा बाई बन चुकी हैं।
Thank you uncle, जय गुरुजी। ये सब गुरुजी का ही आशीर्वाद है और कुछ नहीं है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन हाँ, जब गुरुजी के बारे में कुछ लिखती हूँ तो अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है कि हाँ आज मैं गुरुजी के चरणों में ये फूल प- अर्पित करूंगी।
जी जी, इसी के साथ ही आंटी एक बात और कहना चाहता हूँ गुरु संगत की नॉलेज के लिए भी, और आ, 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 वो ये था कि गुरु जी ने एक बार आपको कुछ सुनाने के लिए कहा था शायद,
जी हाँ, गाना गाने के लिए, गाना गाने के लिए कहा था अंकल।
तो उसके बाद वो आंटी आप खुद बताएं।
जी संगत जी, एक बार मैं बैठी थी तो गुरुजी ने वहीं पे बोले, बैठे बैठे कहा, चल मल्ली आंटी गाना गा। तो मैं उन दिनों मैं गुरुजी के पास गए ज्यादा दिन नहीं हुए थे, तो मैं तो एकदम घबरा गई और शर्मा गई। मैंने कहा नहीं गुरुजी, मैं नहीं गा पाऊंगी। गुरुजी ने फिर कहा चल गा। मैंने कहा नहीं गुरुजी नहीं। सचमुच इस बात का मुझे इतना दुख है, इतना दुख है। मैं हाथ जोड़कर मा-, सर झुकाकर गुरुजी से माफी मांगती हूँ कि मैंने उनकी आज्ञा का पालन नहीं किया। वो मुझे माफ करेंगे, वो बख्श देंगे मुझे।
आंटी अप्रत्यक्ष रूप में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जब भी कभी संगत करती हैं तो उस संगत में आपने एक ना एक कविता बोलनी है, मधुर कविता बोलनी है, तो जो आपका जो ये जो आपके मन में अभी चल रहा है वो सब खत्म हो जाएगा। गुरु जी की आपकी कृपा हमेशा बनी रहेगी।
Thank you uncle, जरूर जरूर कोशिश करूंगी अंकल।
जी आंटी। Over to you, over to you Renu aunty.
जय गुरु जी।
जय गुरु जी। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਇੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਸੰਗਤ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਮੀਰਾ ਅੱਜ ਨਿਹਾਲ ਕਰਤਾ। ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਾਂ। ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਸਤਸੰਗ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਣ ਕੇ ਸਾਰੀ ਸਾਡੀ ਮਲਟੀਲਿੰਗੁਅਲ ਪਰਿਵਾਰ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨਿਹਾਲ ਹੋਏ। ਕਹਿਣ ਲਈ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ। ਵਾਕਈ ਇੱਕ ਮੀਰਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਔਰ ਮੀਰਾ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਛਲਕ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਅੰਕਲ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਭਗਤੀ ਨਾਲ ਸੰਭਾਲਿਆ ਔਰ ਬੇਟੇ ਨੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਘਬਰਾ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਹੈ। ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ, ਇੱਕ ਮੀਰਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀਗਾ ਜੋ ਨਾਮ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਮੀਰਾ, ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਨਾਮ ਹੈ।
ਔਰ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਵਿਤਾ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣ ਕੇ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਨਿਹਾਲ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਵਾਕਈ ਜੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੀਲਾ ਸੀ ਕਿ ਗਾਣ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਔਰ ਨਾ ਵੀ ਕਰਵਾਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮੀਰਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕਵਿਤਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਸੰਗਤ ਜੀ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਤਾਰੇਗੀ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਮਨ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾ ਕੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਨੇ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੁਣਾ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਇਹ ਮੀਰਾ ਵਾਲਾ ਸਤਸੰਗ ਕਰਨ, ਇਹ ਗਾਣੇ ਵਾਲਾ ਕਰਨ, ਤੇ ਇੱਕਦਮ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲ ਕਹਿਤੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਸੀ ਟਾਈਮ ਹਜੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਨੇ ਇਹ ਸਤਸੰਗ ਵੀ ਸੁਣਾਤਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ, ਕੁਨਾਲ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਬੜੇ ਮੰਦਰ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੀਬਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਉਹ।
हाँ जी। हाँ जी।
ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਰੋ ਰਹੀ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਤਾਨਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ।
हाँ जी।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਵਾਰੀ ਬੁਲਾ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਵਾਏ ਹੈ ਬ੍ਰੇਨ ਸਟੈਮ ਦੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਰੋ ਪਈ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ।
हाँ जी।
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਆਂਟੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੂੰ ਰੋ ਕੇ ਹੀ ਰੋ ਕਿਉਂ ਪਈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਨਾ ਵੱਡੇ ਮੰਦਰ ਆਪਣੇ ਆਂਸੂ ਭੇਜ ਦਿੱਤੇ ਆ। ਕੁਨਾਲ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਆਂਟੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ?
हाँ जी।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੇਨੂ ਸ਼ਰਮਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਆਂਟੀ ਤੁਸੀਂ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਸਤਸੰਗ ਕਰੋਗੇ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ। ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਬੜੇ ਮੰਦਰ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਬੱਚੇ ਦਾ, ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਨਿਹਾਲ ਹੋ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਉਹ ਆਂਟੀ ਆਂਟੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰਾਂਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਣਾ ਹੈ।
हम्म।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਆਂਟੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੇਨੂ ਸ਼ਰਮਾ। ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਿੰਜੌਰ। ਕਦੋਂ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ 1995। ਬਸ ਆਂਟੀ ਸਤਸੰਗ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤੇ ਸਤਸੰਗ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਪਰ ਦੇਖੋ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਸਤਸੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਡ- ਗੱਡੀ ਦੀ ਖਿੜਕੀਆਂ ਚੋਂ ਬੈਠੇ ਉਸ ਸਤਸੰਗ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਔਰ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਖੁਦ ਆਪਣੀ ਮਿਹਰ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਵਾਉਂਦੇ ਵੀ ਹੈ, ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਭਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਸੁਣਦਾ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਅਨੰਤਮ ਅਨੰਤਮ ਭਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸਤਸੰਗ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਮੀਰਾ ਆਂਟੀ, ਅੱਜ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਰ ਜਲਦੀ ਅਸੀਂ ਬੁਲਾਉਣ ਦੀ ਸੋਚਾਂਗੇ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਬੁਲਾਉਣਗੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕੀ। ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਨੇ ਜੋ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ। ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਦੇਖੋ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਦੀ ਦੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਵੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਆਪਣੀ ਫਰਜ਼ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਪਰੇ ਹੋਏ, ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਐਸਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਸਤਸੰਗ ਆਇਆ ਤੇ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਨਾ ਆਏ ਹੋਣ। ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀਨਾ ਆਂਟੀ ਹਸਪੀਟਲ ਸੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ ਕੀਤਾ ਔਰ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਸਤਸੰਗ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਗੂੰਜਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਅੱਜ ਵੀ ਕਿ ਰੇਨੂ ਸ਼ਰਮਾ ਆਂਟੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਗੂੰਜਦੇ ਨੇ ਸ਼ਬਦ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਆਏ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮ- ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਹੋਈ ਸਤਸੰਗ ਕਰਵਾਇਆ ਆਪਣਾ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ, ਜਦਕਿ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਤਸੰਗ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਸਤਸੰਗ ਸੀ ਜੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਂਟੀ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਦੀ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਵਾਇਆ, ਮਲਟੀਲਿੰਗੁਅਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਵਾਇਆ। ਸੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਰਸ਼ਮੀ ਆਂਟੀ ਦਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜੋ ਸਾਰੇ ਨਿਹਾਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਘਰ ਚ ਹਾਂ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ, ਇੱਥੇ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣ ਰਿਹਾ। ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੈ ਨਵੀਂ, ਪਰਿਵਾਰ ਸੁਣ, ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸਤਸੰਗ, ਕੋਈ ਵੀ ਸੋਇਆ ਨਹੀਂ, ਬੱਚਾ ਤੱਕ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ।
ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਕਹਿਣਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ।
ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੁੱਖ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਥੇ ਭੇਜਿਆ। ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਜਾਓ ਆਂਟੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਤਸੰਗ ਕਰਕੇ ਆਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕਹਾਇਆ ਔਰ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਇੰਨਾ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਲਿਆਣ ਕਰਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਕੀ ਕਲਿਆਣ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ। ਦੇਖੋ ਸਤਸੰਗ ਮੀਰਾ ਆਂਟੀ ਦਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਿਆ। ਮੀਰਾ ਆਂਟੀ ਤਹਿ ਦਿਲ ਸੇ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ। ਮੀਰਾ ਆਂਟੀ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਗਿਰ ਗਏ ਸੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ,
हाँ जी। फिर?
ਇਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਨਾ ਉੱਨੀ ਸੌ ਦ- ਟੂ ਥਾਊਜ਼ੈਂਡ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਗਿਰ ਗਏ।
हाँ जी।
ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਨੇ ਕੋਈ ਲੋਨ ਲਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਫੜਾਤਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੀ ਤਨਖਾਹ, ਮੇਰੀ ਤਨਖਾਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਰਸ 'ਚ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਇੱਕ ਗੋਲੀ ਲੈਣ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਕੈਮਿਸਟ ਕੋਲ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਇਹਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਇੱਕ ਗੋਲੀ ਲਿਆ ਦੇ ਆਪਣੀ ਬੀਪੀ ਹਾਈ ਦੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਚਲੀ ਗਈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਰਸ ਉੱਥੇ ਗਿਰ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਈ ਤੇ ਦਵਾਈ ਮਤਲਬ ਰੱਖੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਏ, ਆਂ- ਮੇਰੀ ਮੈਡਮ ਕਹਿੰਦੀ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਡਮ, ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਗਿਰ ਗਏ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੀਗੇ, ਵੀਹ ਪੱਚੀ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸੀਗੇ ਟੂ ਥਾਊਜ਼ੈਂਡ 'ਚ। ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੌੜੀ ਤੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਇਕੱਠ ਸੀਗਾ।
हम्म।
ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਸ ਲੱਭਿਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵਰਕਰ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਮਿਸਤਰੀ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਬਿਜਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਵੀ ਮਕਾਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਦੌੜੀ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਕਾਰ ਖੜੀ ਸੀ।
ਕਾਰ ਖੜੀ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਪੈਨ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਨੀਚੇ ਗਿਰ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਪੈਨ ਚੱਕਣ ਲੱਗੀ ਤੇ ਨੀਚੇ ਮੇਰਾ ਪਰਸ ਪਿਆ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਪਰਸ ਚੱਕਿਆ, ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਉਦੋਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਦਾ ਸੀਗਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਪਰਸ ਬਚ ਗਿਆ, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਟਿਕਟਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਪੰਜ ਛੇ ਜਣੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੋਲ ਦੌੜੇ। ਜਦੋਂ ਦੌੜੇ ਤੇ 11 ਵਜੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਮਿਲ ਗਏ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਅੰਦਰ ਬੈਠੋ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਨੀਚੇ ਬੈਠ ਗਏ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਫਿਰ ਝੱਲੀ ਹੋਈ ਰਹਿੰਦੀ ਐ, ਤੇਰੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਮੈਂ ਨਿਗਰਾਨੀ ਕਰਾਂ। ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੇਟ ਕੀਤਾ, ਕਾਰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਖੜੀ ਕਰਾਈ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹਦੀ ਚਾਬੀ ਰੱਖ ਕੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜਦ ਤੱਕ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਦੇਖੋ ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੁੜ ਗਿਆ, ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਪੂਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਭ ਨਾਤੇ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ। ਮੀਰਾ ਆਂਟੀ, ਰਸ਼ਮੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਤੁਹਾਡਾ। ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ। ਮਲਟੀਲਿੰਗਮ ਸੇਵਾਦਾਰ ਜੋ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੈ, ਜੋ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਤਹਿ ਦਿਲ ਸੇ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ। ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਵਾਸਨ ਅੰਕਲ।
जय गुरुजी आंटी, जय गुरु, जय गुरुजी।
जय गुरु जी। माली आंटी, माली आंटी, जाते जाते गुरु संगत को खीर तो खिला जाइए आप।
हाँ।
आपको, आप तो बहुत धन्य है कि आपको गुरु जी महाराज ने आपके जन्मदिन पर आपके लिए खीर बनवाई थी, आपको याद होगा।
हाँ अंकल याद है मुझे। और आज, आज आपको पता है, आज हम मेरी वेडिंग एनिवर्सरी है, 10 फरवरी।
वाह,
ਵਾਹ ਗੁਰੂ।
तो
गुरु परिवार की तरफ से आंटी बहुत बहुत
तो अपरंपार है अंकल, मैं कह नहीं, कह नहीं सकती कितनी खुश हूँ मैं कि आज के दिन उन्होंने इस ये सत्संग करवाया। मैं आप सबकी बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ।
आंटी, गुरु जी महाराज ने जो आपको खी-, आपके लिए खीर बनवाई थी वो जाते जाते बता जाइए प्लीज, रिक्वेस्ट है।
<laughs> जरूर जरूर अंकल।
जी जी।
तो हम लोग जलंधर गए थे न्यू ईयर पे गुरुजी के पास, तो उस दिन थर्टी फर्स्ट को तो गुरुजी के पास रहे, तो फर्स्ट को मुझे वापस दिल्ली आना था। लेकिन गुरुजी ने कहा आंटी कल भी मंदिर आई, जाना नहीं है हले दिल्ली। मैंने कहा ठीक है गुरुजी। और मैं और मेरी सिस्टर नेक्स्ट डे भी गुरुजी के पास आए। रात को सब बैठे हुए थे, लंगर करने के बाद सारी संगत को भेज दिया और सात आठ लोग थे हम लोग, हमें रोक लिया। फिर बस जब सब सारी संगत चली गई तो गुरुजी उठ के अपने कमरे में गए, तो हमें कहा कि तुम लोग भी आ जाओ, और हम सब गुरुजी के पास जाके बैठ गए और गुरुजी अपने पलंग पे लेट गए। मैं चुपचाप से, हम लोग सामने दीवार थी, दीवार से सब लोग टेक लगा के आराम से बैठे हुए थे। इतने में गुरुजी ने मुझे इशारे से कहा इधर आ। मैं गुरुजी के पास गई, चल सेवा कर। मेरी तो मैं कहती हूँ इन दस सालों में मैंने सिवाय गुरुजी के चरणों की सेवा के और कुछ नहीं किया। मेरे लिए इतना, ये ही इस जीवन के लिए क्या हर जीवन के लिए ये बहुत बड़ी बात है कि मुझे उनके चरणों की सेवा मिली।
तो मैंने उनकी चरणों की सेवा करने लगी। सेवा करते करते फिर उन्होंने अपने और पास बुलाया और हाथ दे दिए। मैं उनके हाथों की सेवा करने लगी। फिर Guruji ने आंखें बंद कर ली। मैं घड़ी की तरफ मेरा टाइम मैंने देखा तो 1 बज गया था। तो मैंने सोचा आ, अब तो 2 जनवरी आ गई है, 2 जनवरी को तो मेरा जन्मदिन होता है, Guruji आंखें खोलेंगे तो मैं उनसे कहूंगी कि Guruji आज मेरा जन्मदिन है। इतने में थोड़ी देर में Guruji ने अपनी आंखें खोल ली। तो मैंने हिम्मत करके कहा कि Guruji आज मेरा जन्मदिन है। कहते आहो मैनू पता हैगा, तेरे लिए रसोई च खीर बना बनवा रहा हैगा। मैं इतनी खुश हो गई। मैंने कहा Guruji आपका ये प्यार मैं कहाँ किस झोली में डालूं, झोली तो मेरी मैंने हर समय भरी हुई है, हर समय भरी हुई है। बस उनको उन्होंने मुझे प्यार से ना अपने पलंग के पास ही पड़ी थी एक बहुत सुंदर घड़ी है, पेंगुइन उसके अंदर है और जो वो पेंगुइन घूमते रहते हैं और टाइम का पता चलता है। तो मुझे वो घड़ी उठा के Guruji ने, ए ले तेरी गिफ्ट। मैं तो धन्य हो गई, इतनी इतनी खुश, इतनी खुश। सारी जिंदगी में वो गिफ्ट मेरे लिए सबसे बड़ा गिफ्ट है जो Guruji के हाथों से मुझे मिला। और इतने में कटोरियां भर भर के ना, स्टील की बड़ी बड़ी कटोरियां भर भर के खीर लेके आए, पिंक कलर की खीर थी और हम सब खा के सचमुच धन्य हो गए। और Guruji को कितना शुक्राना किया, कितना शुक्राना किया कि मैं बता नहीं सकती। और वो पल दोबारा तो जिंदगी में नहीं आएंगे, लेकिन उनको याद करके फिर से जी लेते हैं हम लोग। सचमुच धन्य हो जाते हैं, सचमुच धन्य हो जाते हैं।
ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲਿਖ ਦੇ ਸੇਵਾ ਗੁਰਾਂ ਦੀ, ਸੇਵਾ ਸੰਤਾਂ ਦੀ। ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲਿਖ ਦੇ ਸੇਵਾ ਗੁਰਾਂ ਦੀ, ਸੇਵਾ ਸੰਤਾਂ ਦੀ। ਸੇਵਾ ਕਰਦੀ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਥੱਕਾਂ, ਕਦੇ।